दोस्तों, अगर आप कोटक एप्लीकेशन यूज करते हो और कोटक एप्लीकेशन का MPIN जो है आप भूल चुके हो, आपको याद नहीं है, तो आज बताने वाला हूं कि आप इसे रीसेट कैसे कर सकते हो सिंपल स्टेप्स फॉलो करके। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले आपको यहाँ पे कोटक बैंक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। दोस्तों, ओपन करते ही हमें यहाँ पे सिक्स डिजिट MPIN जो है एंटर करने के लिए कहा जाएगा। अब हमें MPIN तो याद है नहीं, तो हमें चेंज करना होगा। तो उसके लिए देखिए दोस्तों, नीचे फॉरगॉट MPIN का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे तीन तरीकों से जो है आप MPIN चेंज कर सकते हो। सबसे पहला तरीका है, यहाँ पे आप पर्सनल डिटेल्स यूज कर सकते हो, उसकी मदद से आप MPIN चेंज कर पाओगे। दूसरा, यहाँ पे डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास होगा कोटक बैंक का, तो उसके डिटेल्स यूज करके आप MPIN जो है रीसेट कर सकते हो। और तीसरा तरीका है, यहाँ पे नेट बैंकिंग डिटेल्स यूज करके आप आपका MPIN जो है रीसेट कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ और मैं डेबिट कार्ड से आप यहाँ पे कैसे चेंज कर सकते हो ये बताऊंगा। अब देखो करना क्या है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन मिलेंगे, डेबिट, क्रेडिट और फोरेक्स कार्ड का। तो इसमें डेबिट कार्ड सिलेक्ट कर लेना है। क्रेडिट कार्ड अगर सिलेक्ट करोगे तो क्रेडिट कार्ड के डिटेल्स एंटर करना है। डेबिट कार्ड के लिए मैंने यहाँ पे डेबिट सिलेक्ट कर लिया है, डेबिट कार्ड नंबर एंटर करना है, एक्सपायरी ईयर और मंथ जो है वो एंटर करना है, सीवीवी एंटर करना है जो कार्ड के पीछे आपको मिल जाएगा, कार्ड का पिन है वो भी आपको यहाँ पे एंटर करना होगा और उसके बाद में सारी चीजें फिलअप करने के बाद सबमिट के ऊपर आपको टैप कर देना है। दोस्तों, कार्ड की डिटेल्स जो है यहाँ पे मैंने फिलअप कर दी है, सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखो नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है set six digit M PIN for mobile banking. अब यहाँ पे आपको नया सिक्स डिजिट MPIN जो है सेट करना है, उसी पिन को आपको दोबारा से एंटर करना है और फिर आगे बढ़ जाना है। अब यहाँ पे कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना है कि जैसे कि इजी नंबर नहीं होने चाहिए वन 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 या फिर one two three four five six, इस तरीके के इजी नंबर्स नहीं होने चाहिए। आपके जो MPIN है जो आप रीसेट करोगे वो लास्ट दो MPIN से अलग होना चाहिए, सेम नहीं रख सकते। और आपका MPIN जो है आपका सी आर एन नंबर नहीं हो सकता है या फिर कोई आपके पर्सनल डिटेल्स नहीं हो सकते जैसे कि आपका बर्थडे। तो ईजी नहीं रखना है, सिंपल है। तो आप कोई ऐसा नंबर रखिए जो आपको बहुत सिक्योर लगे और आपको अगर याद रखने में आसानी नहीं होगी तो आप कहीं पे नोट्स में भी आप मेंशन करके रख सकते हो, ताकि आप अगर वापस भूल जाओ तो नोट्स से देख के आप जो है यहाँ पे आपका MPIN एंटर कर सको। तो मैं जल्दी से सेट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही आप दोनों नंबर एंटर करोगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो आपको इस तरीके से डायरेक्टली पॉपअप मैसेज आ जाएगा, you have successfully created a new MPIN. आपको सिंपली ओके के ऊपर टैप करना है। अब यहाँ पे जो है एप्लीकेशन डायरेक्टली स्टार्ट हो गया, बट आपको मैं दोबारा से स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे कोटक एप्लीकेशन ओपन करेंगे। अब यहाँ पे मैंने फिंगरप्रिंट भी रखा है, बट अभी फिलहाल के लिए स्कैन नहीं करूंगा। जो MPIN सेट किया है वो एंटर कर देता हूँ। MPIN एंटर कर दिया है नया वाला और एक बार फिर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। तो बस दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको आपके कोटक एप्लीकेशन का या फिर कोटक बैंक का जो है MPIN reset करना है। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.